अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel Bismillah fishing में। वेल दोस्तों, आज एक ऐसी बेट के बारे में बात करेंगे, एक ऐसा चीज के बारे में बात करेंगे जो आप अगर सत्तू वगैरह खेल रहे हो या फिर अगर आप सत्तू सूजी वगैरह का टोप बना के खेल रहे हो या फिर आटा मैदा का मतलब आटा का या फिर पौरोटी का टोप भी बना के खेल रहे हो, तो उसमें ये ऐड करोगे आप, इसको साथ में डाल दोगे तो आपका चांसेस ज्यादा हो जाएगा कि आप हर प्रकार की मछली को पकड़ पाओ। तो इस पेट के बारे में मैं आपको बता दूं तो इसका नाम है वो एक खीर है जो कि हर तरह की मछली को अट्रैक्ट करती है और बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है इंशाअल्लाह अज़्ज़ आप इसको ट्राई करके देखो, इंशाअल्लाह आप निराश नहीं होगे। अल्लाह ने चाहा तो आपको मछली जरूर लगेगी। तो इसके लिए मैं आपको बताता हूं, हमारे साथ वीडियो के एंड तक बने रहे। वीडियो को स्किप करके देखेंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा, क्योंकि मैं आपको बताने वाला हूं ना कि कुछ करके दिखाने वाला हूं। तो आप वीडियो को पूरे मुकम्मल तरीके से पूरे सही से देखें। अगर वीडियो आपको समझ में आए, अगर आप हमारे चैनल से बहुत ज्यादा फायदा उठा चुके हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद अपने मजीद दोस्त अहबाबों तक, दूसरों तक इस चैनल को, इस वीडियो को शेयर करें और वीडियो को जरूर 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 लाइक करें। दोस्तों, लाइक करने से हमारा मोटिवेशन बढ़ता है और हमें और भी अच्छा लगता है कि आपके लिए और भी बेहतर बेहतर वीडियो बना के लेके आऊं ताकि आप उससे ज्यादा से ज्यादा लाभ उठा सको। तो चलिए अब शुरू करते हैं। तो इसमें जो अव्वल चीज आपको लगेगा दोस्तों वो है बासमती राइस। बासमती राइस का मतलब होता है या कोई भी ऐसा चावल जो कि बिरयानी बनाने में इस्तेमाल होता है, जो कि जिसमें खुशबू होती है, वो चावल आपको क्या करना है दोस्तों, 100 ग्राम लेना है। अब उसको 100 ग्राम लेने के बाद मिक्सर ग्राइंडर में डाल करके उसको आपको पाउडर कर लेना है। पाउडर कर लेने के बाद फिर जो दूसरा चीज आपको लेना है दोस्तों वो है इलायची, तकरीबन 4 पीस, तेज पत्ता 1.5 पीस, ठीक है। अब मैं जो आपको क्वांटिटी में बता रहा हूं दोस्तों, ये सब चीज की फोटो मैं आपको स्क्रीन पे दे दे रहा हूं ताकि आपको समझने में आसानी हो। और जो क्वांटिटी मैं बता रहा हूं, अगर आपको ज्यादा क्वांटिटी में बनाना है तो उसका आप रेशियो निकाल करके उसी हिसाब से बना लेना, इसमें कोई मसला या कोई बड़ी बात नहीं है। तो तेज पत्ता आपको लगेगा तकरीबन 1.5 पीस, दारूचीनी मतलब दालचीनी, दालचीनी आपको लगेगा तकरीबन 3 पीस, एक एक इंच का दालचीनी, जो 1 इंच इतना बड़ा होता है तकरीबन, ये 1 इंच का दालचीनी आपको तकरीबन 3 पीस लगेगा और इतना मोटा लगेगा, ठीक है, इतना मोटा बाई इतना, ये आपको तकरीबन 3 पीस ले लेना है। फिर जो आपको लेना है दोस्तों वो है शुगर। शुगर का मतलब होता है चीनी, शक्कर। शक्कर आपको ले लेना है तकरीबन 20 ग्राम। शक्कर अगर आप नहीं देना चाहते तो इसकी जगह में आप मिल्क पाउडर, जो दूध पाउडर होता है मिल्क पाउडर, उसका एक छोटा सा पैकेट भी आप दे सकते हैं, या फिर 10 से 15 ग्राम वो भी दे सकते हैं आप, उसमें भी कोई मसला नहीं है, ठीक है। दूध पाउडर दीजिएगा तो ज्यादा बेहतर है, क्योंकि दूध पाउडर वगैरह में प्रोटीन सोर्स पाया जाता है जो कि मछलियों को काफी दरकार होता है, ठीक है। तो आपको ये तम, तमाम चीजों को लेकर के आपको क्या करना है दोस्तों, कि पहले आपको तो बासमती राइस जो है उसको आपको पानी देकर के भात पका लेना है। भात पका लेने के बाद क्या है, जब आप देखिएगा उसके कि इसमें मतलब इस हिसाब से आपको पानी देना है दोस्तों कि उसमें पानी ना बचे, बल्कि पानी ऐसे रखना है कि वो पानी पूरा खत्म हो जाए, वो भात पकते पकते पानी खत्म हो जाए। नहीं होगा आप शुरू में थोड़ा पानी दीजिए, उसको लेके पकाइए आप, जब देखिए वो थोड़ा ड्राई होने लग रहा है तो उसमें फिर थोड़ा थोड़ा करके पानी दीजिए ताकि आपको एक आइडिया रहे और आपका भात जब तक रेडी हो तो उसमें पानी ना रहे। अगर इनकेस अगर पानी रह भी गया तो पानी को आप पसा देना, जब आपका भात रेडी हो जाए तो पानी पसा करके फिर उसमें आपको क्या करना है कि इलायची हुआ, ताज तेजपत्ता हुआ, दालचीनी हुआ, इन तमाम चीज़ों को आपको ऐसा करना है कि इस तमाम चीज़ों को आपको क्रश कर लेना है। मतलब इसको आ, समझ लीजिए पीस लेना है, पीस मतलब पाउडर नहीं, बस इसको मतलब क्रश कर देना है कि इसका बीज वगैरह सब फट फट जाए वगैरह। तेज पत्ता को ट्वेयर कर देना या फिर तेजपत्ता ऐसे भी डाल, तेज पत्ता ऐसे भी डाल दोगे कोई प्रॉब्लम नहीं है। और दालचीनी वगैरह को भी तोड़ ताड़ करके उसमें डाल देना और उसको थोड़ा स्टेयर करना, दो मिनट चार मिनट तक स्टेयर करने के बाद फिर जब मैंने आपको कहा है शुगर या फिर याद रहे दोस्तों अभी आपका जो आपका भात पकने के बाद जो आपका आंच रहेगा, मतलब चूल्हा का जो फ्लेम रहेगा आंच, वो धीमी आंच में आप करें ये वाला काम। और इस सब तमाम चीजों को डाल दें और एंड में आप उसमें दूध पाउडर या फिर समझ लीजिए कि शुगर डाल करके उसको अच्छे से ये कर दीजिए कि ताकि वो एक दूसरे के साथ मिक्सअप हो जाए। उसको ढाक करके बंद कर दीजिए, ढाक करके बनने के बाद इसको ढाक करके बंद कर दीजिए, इसको एक मतलब कुछ ऊपर में ढाक दीजिए कि इसका हवा वगैरह ना निकले और उसको ठंडा होने दीजिए। ठंड, ठंडा होने के बाद इसको कोई कांच के बादाम या प्लास्टिक के बोतल वगैरह में डाल करके रख लीजिए। और जब भी आप खेलने जाइएगा, जैसे सत्तू वगैरह खेल रहे हैं आप, तो एक किलो में 100 ग्राम 150 ग्राम आप उसको पॉलिश कर दीजिए। वैसे ही आटा वगैरह में भी थोड़ा डाल करके उसका जो भात है वो अच्छे से मिला दीजिए, मिला करके उसको सान लीजिए या पावरोटी के चूर में सान लीजिए। और सान लेने के बाद इसको आप या फिर ऊपर से ऊपर से लेपिंग की तरह लगा करके, या फिर आप समझ लीजिए कि जब आप लड्डू बना लिए या फिर गुच्छा गुच्छा बनाए आप और उसको मतलब टिप टॉप बनाए आप, बहुत सारा गुच्छा बनाए गोल गोल, अब उसको डुबा करके उसमें फेंकिए या लड्डू बना के उसको डुबा करके फेंकिए या लेपिंग के तरह ऊपर लगा करके फेंकिए। तो इसमें देखिएगा हर तरह की मछली आपको लगेगी, rohu, catla, Mirgal, जो भी तरह की जो कार्प मछली होती है इसमें अच्छे से तरीके से अट्रैक्ट होती है। तो इसको आप ट्राई करके देखिए, ये इंशाल्लाह आपको बहुत बेहतरीन रिजल्ट देगा। तो आज के लिए दोस्तों बस यही इतना ही, फिर मिलते हैं कोई नया DIY या कोई नया बेट के बारे में बात करेंगे या कोई प्रोडक्ट के ताल्लुक से चर्चा करेंगे। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, जज़ाकल्लाह खैर, आप अपना ख्याल रखिएगा।